वेलकम दोस्तो आज हम बात करेंगे समुंदर के कुछ इंट्रेस्टिंग फैक्ट्स के बारे में तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं आज चाहे मनुष्य ने इतने भी तरक्की कर ली हो धर्ती के कुछ रहस्य अब तक अंसुल जे है जिन में से एक हमारा समुंदर है तो आज हम बात करने वाल है उसे समुंदर के रहस्य के बारे में वीडियो को इंट तक जरूर देखेगा तो पहले नंबर पे आता है मरियाना ट्रेंज जिसकी गहराई लगबग 11 किलोमिटर है जिसकी गहराई में सुरज की रोशनी तक पोच नहीं पाती वाईग्यानिक का मानना ए है कि इस गहराई में विवद्ध प्रकार के जीव हो सकते है जिन के बारे में मनुश्यों को अब तक पता नहीं है या फिर हमें यहाँ पे कोई प्राचिन जीव देखने को मिल जाए एसा हुआ तो यह एक आज तक की बड़िक हो जोगी दूसरे नमबर पे आता है मेगालेडॉन इसे आप हमारी शार्प का बड़ा रूप भी मान सकते है इसकी लंबाई 47 से सरसट फिट थी और इसका उधन एक टन से भी जादा होता था आज अगर यह जिन्दा होती तो आज हम समुदर में मचली को नहीं पकड़ रहे होते मचली हमको पकड़ रहे होती इसरे नमबर पे है टाइटानो बोवा हमारे धर्थी का सबसे बड़ा और लंबा सा यह साप पानी में और धर्थी पे दोनों जगा पर शिकार कर सकता था पुराने समय में यह साप छोटे डाइनसोर का शिकार किया करता था आज भी कुछ रहस्तेम है जगों पर इस साप को देखे जाने का दावा किया गया है। देखने वालों का ये मनना है कि इस साप की लंबाई 12-15 मिटर थी। चोते नंबर पर आता है मौससोरोस जिसकी लंबाई 10-18 मिटर थी और उसका वदन 10-15 तन तक था। ये दिखने में हमारे मगरमच की तरह ही था। पर ये हमारे मगरमच से कई गुना बड़ा था। 10 करोड साल पेले ये बड़ी-बड़ी मचलियों और डाइनसोर का शिकार किया करता था। पाच्वे नंबर पे आता है जाएंट ओक्टोबस। इस ओक्टोबस के बड़े-बड़े टेंटिकल्स और विशाल शरीर था। और इसी बड़े-बड़े टेंटिकल्स से वो आपने शिकार को जकड लिया करता था। और ये ज्यादतर समय समुन्दर के गहराई में ही रहत थे। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और एसी इंट्रेस्टिंग और वीडियो देखने के लिए हमारे यूटूब चैनल इंट्रेस्टिंग फैक्ट को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में एंड थैंक्यू फर व खीक्द को आव सब्सक्राइब लबते हैं और अजयो